नमस्कार दोस्तों, ब्रह्मांड आस्चर्यों से भरा हुआ है, आस्मान में कब क्या हो जाए कोई नहीं जान सकता। आज अगर रात में आप आस्मान की और देखेंगे तो आपको एक ही चांद नजर आएगा। लेकिन अगर आप 30 सितंबर के बाद आस्मान की और रात में देखेंगे तो आपको दो चांद नजर आएगे। ये बात हवा हवाई नहीं है, बलकि इसकी पुष्टी खुद अमेरिकन एस्ट्रोनोमिकल सोसाइटी ने की है। चलिए आज आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा कैसे हुरा है और इसका प्रत्वी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। हम जिस चांद की बात कर रहे हैं, उसे दुनिया मिनी मून के नाम से जानती है। दरसल अमेरिकन एस्ट्रोनोमिकल सोसाइटी का कहना है कि एक दुरलव खगोली घटना के चलते प्रत्वी को एक एस्थाई मिनी मून मिलने वाला है। ये मिनी मून हमें गुनती सितंबर से 25 नॉमबर 2024 तक दीखेगा। आपको बता दें कि धर्ती का ये एस्थाई मिनी मून एक उलका पिंड है जिसे विज्ञान की भासा में एस्टरोन कहा जाता है। इस एस्टरोन को हम 2024 PT5 के रुप में जानते हैं। दरसल एस्टरोन 2024 PT5 को 7 अगस्ट 2024 को खोजा गया था। इस एस्टरोन का आकार 10 मीटर है। विज्ञानिकों का अनुमान है कि यह एस्टरोन गुणती सितंबर को धर्ती के इतने नजदीक आ जाएगा कि यह उसके गृत्वा करसन में कैद हो जाएगा। इसके बाद हमारे चांद की तरह ये भी प्रत्वी के चारो और चक्कर लगाएगा। विज्ञानिकों का कहना है कि यह एस्टरोन पचीस नवंबर 2024 तक ऐसा ही करता रहेगा और फिर यह प्रत्वी की ग्रेविटी से बहार हो जाएगा। विज्ञानिकों का मानना है कि इस एस्टरोन की वज़े से उन्हें धर्ती के ग्रेविटी के बारे में जानने को बहुत कुछ मिलेगा। दरसल इस एस्टरोन का आकार इतना बड़ा नहीं है कि इसे नगन आखों से दिखा जा सके। यहां तक कि आम दुर्बिनों से भी इसे देखा नहीं जा सकता है। धर्ती के इस दूसरे चांद को सिर्फ एडवांस अब्जेक्ट्री से देखा जा सकेगा। आपको बता दें कि ऐसा नहीं है कि यह खगोले घटना पहली बार हुई है। प्रत्वी के साथ ऐसा पहले भी हो चुका है। आज से करिद 44 साल पहले भी एक मिनी मून देखने को मिला था। हालांकि उस वक्त भी इसे नगन आखों से देख पाना मुम्किन था। तो बहुत बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। पतादे की आस्मान में इन दिनों अद्बुद खगोली घटना दीखी जा रही है। देर रात प्रत्वी के बगल से उलका पिंट गुजरा है। देर रात ही सूरज के अंदर भयानक ब्लास्ट हुआ है जिसके चलते प्रत्वी पर सौर तूफाना रहा है। और अब गुणती सितंबर से आस्मान में एक नहीं दो दो चांद नजर आने वाले हैं जो बहुती आस्चर्य घटना है। इस वक्त की सबसे बड़ी ख़वर सामने आ रही है। इस घटना को देखने के लिए चेनल को सब्सक्राइब करें।